यूजर्स के पास आए दिन प्रमोशनल नंबर कॉल और एसएमएस आते रहते हैं। प्रमोशन के चक्कर में टेलीकॉम कंपनियां ना दिन देखती हैं ना रात, यूजर्स के पास कॉल या मैसेज भेजती रहती हैं। साफ तौर पर इससे यूजर्स को काफ़ी परेशानी होती है। हालांकि अब telecom regulatory authority of India ने इस परेशानी से निजात देने की तैयारी कर ली है। Telecom regulatory authority of India ने 10 डिजिट के चुनिंदा mobile number को बंद करने का फैसला किया है। टीआरएआई ने इस फैसले से टेलीमार्केटिंग कंपनियों को तगड़ा धक्का लगेगा। टीआरएआई ने यूजर्स की बिना मर्जी के आने वाले कॉल या मैसेज पर लगाम लगाने के लिए कड़ा कदम उठाया है। आपको बता दें कि टेलीकॉम कंपनियों को एक स्पेशल नंबर दिया जाता है, जो नॉर्मल नंबर से अलग होता है। जब ऐसे नंबर से कॉल या मैसेज आते हैं तो यूजर्स को आसानी से पता चल जाता है कि यह प्रमोशनल नंबर है। हालांकि कुछ कंपनियां नियमों को ताक पर रखकर प्रमोशनल कॉल या मैसेज के लिए 10 डिजिट के नॉर्मल mobile number का इस्तेमाल करती है। यूजर्स को प्रताड़ित करने वाले कॉल और मैसेज को लेकर ट्राई ने कड़ा रुख अपनाया है। कंपनियों की जोर जबरदस्ती से निपटने और यूजर्स को राहत देने के लिए ट्राई को कड़ा फैसला लेना पड़ा है। ट्राई ने एक ऑर्डर जारी किया है, जिसके तहत टेलीमार्केटिंग कंपनियों को 10 अंकों के mobile number का इस्तेमाल बंद करना होगा। इसके लिए टेलीकॉम रेगुलेटरी बॉडी ने 30 दिन का समय दिया है। Asal News ब्यूरो रिपोर्ट।